देश भर से जुटेज आदूसंतों की मौजूद्गी में सेंगोल सत्ता के हस्तांतरण का प्रतीक है। चोल समराजिय में सत्ता हस्तांतरण में इसका प्रियोग होता था। प्रियम ने तमिलाडू से आदूसंतों से बाचीत में कहा कि देश की आजादी में तमिल के लोगों की भूमिका को कम महत्व दिया गया। इस तोरान प्रियम ने सेंगोल की एहमियत को तो बताया ही कॉंग्रिस पर निशाना साथा। इन तमिल संस्कृति से एक पुन्य मार्ग मिला था। ये मार्था सेंगोल के माध्यम से सत्ता हस्तान तरण का तमिल परंपरा में सासन चलाने वाले को सेंगोल दिया जाता था। सेंगोल इस बात का प्रतिक था कि उसे धारण करने वाले व्यक्ति पर देश के कल्यान की जिम्मेदारी है और वो कभी कर्तव के मार्ग से विचलित नहीं होगा। सत्ता हस्तान तरण के प्रतिक के तोर पर तब 1947 में 1947 में पवीत्र तिरु वावडु तुरई आधिनम द्वारा एक विशे सेंगोल तयार किया गया था। आज उस दौर की तस्विरें हमें याद दिला रही हैं कि तमिल संस्कृती और आधुनिक लोक्तंत्र के रूप में भारत की नियती के बीच कितना भावुक और आत्मिय समंद रहा है। आज उन गहरे समंदों की गाथा इतिहास के दबे हुए पन्नों से बहार निकल कर एक बार फिर जिवन्त हो उठी है। इससे उस समय की घटनाओं को समझने का सही दस्रिकोन भी मिलता है। और इसके साथ ही हमें ये भी पता चलता है कि सत्ता के हस्तान तरण के इस सबसे बड़े प्रतिक के साथ क्या किया गया। इस पवित्र सेंगोल का महत्व सिर्फ इतना ही नहीं है कि ये 1947 में हस्तान तरण का प्रतिक बना था। इस सेंगोल का महत्व इसलिए भी है क्योंकि इसने गुलामी के पहले वाले गौरवशाली भारत से उसकी परप्राओं से स्वधंत्र भारत के भविश को कनेक्ट कर दिया था। अच्छा होता कि आज़ाजी के बाद इस पुझ्य सेंगोल को परियाप्त मान सम्मान दिया जाता। इसे गवरों में स्थान दिया जाता। लेकिन ये सेंगोल प्रयाग राज में आनन भवन में वाकिंग स्ट्रीक। यानि पैदल चलने पर सहारा देने वाली छड़ी कहकर प्रदर्शनी के लिए रख दिया गया था। आपका ये सेवक और हमारी सरकार अब उस सेंगोल को आनन भवन से निकाल कर लाई है।